प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम देखेंगे class 10th का मैथ का ये सातवां चैप्टर जिसका नाम है निर्देशांक ज्यामिति। इस चैप्टर से जो भी आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं उन सभी प्रश्नों के ऊपर हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक से देखिए। अगर आप इसके पहले का चैप्टर देखना चाहते हैं, चैप्टर 1, 2, 3, 4, 5 और चैप्टर 6, तो इन सभी का वीडियो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप बारी बारी से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सिद्ध करें कि बिंदु बिंदु दिया हुआ है यहाँ पर पाँच कॉमा माइनस दो और छः कॉमा चार तथा एक और है यहाँ पे सात कॉमा माइनस दो एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। ठीक है, सबसे पहले तो आपको ये समझ में आना चाहिए समद्विबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, जिसकी दो भुजा समान एक भुजा विषम हो उसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज होती है ना, त्रिभुज में तीन भुजा होती है, तो तीनों भुजा में से दो भुजा का जो मान है वो समान होनी चाहिए और एक भुजा उस दोनों भुजा से विषम होनी चाहिए। ठीक है, वैसे ही त्रिभुज को हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। चलिए, तो अब आपको ये फाइंड करना है कि यहाँ पर ये जो बिंदु दिया हुआ है ना, इन बिंदु से आपको चलना होगा। चलिए अब आते हैं, हम इसको सॉल्व करते हैं कि कैसे इसको सॉल्व किया जाएगा। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ मैं और बता दूँ, ये देखिए सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, ये जो पहले जो मान होता है वो एक्स का मान होता है और बाद में जो होता है वो वाई का मान होता है। ये सब चीज़ आपको पहले से भी बहुत सारी चीज़ें पता होगा, नहीं पता है तो फिर से आप समझते चलिए, है ना। ये पहले एक्स का मान है, फिर बाद में वाई का मान है, ये एक्स का मान है, ये वाई का मान है। ठीक है, तो अगर हम इस प्रकार से अगर कहें तो ये हो गया आपका एक्स वन, ये हो गया आपका एक्स टू और ये हो गया आपका एक्स थ्री का मान। और फिर बाद में जो है ये हो गया आपका वाई वन, ये हो गया वाई टू और ये हो गया वाई थ्री का मान। ठीक है, चलिए ये वाई थ्री का मान, ठीक। और पहले वाले जो था वो था एक्स वन का मान, एक्स टू का मान और एक्स थ्री का मान। ठीक है, तो अब क्या है कि ये सारे मान को हमको क्या करना है, यहाँ पे सूत्र में बैठाना है। ठीक है, आ जाइए, देखिए तो हम इसको हल कर रहे हैं। कहता है कि यहाँ दिए गए बिंदु क्रमशः इतना इतना एवं इतना है। इसको हमने मान लिया, ये ए बिंदु मान लिया, इसको इसको बी बिंदु मान लिया और इसको जो है सो सी बिंदु मान लिया। अब देखिए यहाँ पर नीचे दिया हुआ है, अब ए बी बराबर, ए बी बराबर हो जाएगा आपका रूट अंडर पाँच माइनस छः का whole square plus minus two minus four whole square. अब देखिए यहाँ पर ये देखिए पहले एक्स वन का मान लिया गया है और उसके बाद जैसे फिर एक्स टू का मान लिया गया और उसके बाद जैसे फिर यहाँ पे वाई वन का मान लिया गया है, इसके बाद जैसे वाई टू का मान लिया गया है। और इन दोनों को लेकर के, क्योंकि ए और बी की जिक्र हो रही है तो यहाँ पर अभी आप देख पा रहे होंगे, तो अभी दोनों को प्लस किया जा रहा है, है ना, स्क्वायर करके, तो आपको समझ में आ चुका होगा। चलिए अब इसको हम हल करते हैं। देखिए पाँच में से छः जाएगा तो माइनस एक होगा और उसके बाद उसका स्क्वायर और प्लस, और ये दोनों माइनस में इसीलिए जुड़ जाएगी और ये माइनस में छः हो जाएगा इसका स्क्वायर। अब देखिए माइनस एक गुने माइनस एक आप अगर उसको करोगे तो एक आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा गुना में, और उसके बाद प्लस है तो प्लस चिन्ह यहाँ पर लगा, और उसके बाद माइनस छः स्क्वायर यानी कि छः गुने छः करेंगे तो छत्तीस आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब छत्तीस और एक को हम जब प्लस करेंगे तो आएगा सैंतीस, तो रूट अंडर सैंतीस का वर्गमूल पूर्ण रूप से नहीं निकलता, इसीलिए हम यहीं पे इसको छोड़ देंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए आगे फिर चलते हैं। आगे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है बी सी, बी सी देखिए आपको यहाँ पर जो मान दिया हुआ है, अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ये जो बी सी का जो मान है यानी कि ये बी और ये सी का हम मान को जैसो यहाँ पर हम पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले हम एक्स का मान लेंगे, उसके बाद वाई का मान लेंगे। चलिए तो देखिए यहाँ पर बी सी ये क्या हो जाएगा, ये छः माइनस सात का स्क्वायर प्लस चार माइनस माइनस दो का होल स्क्वायर। जब हम इसको हल करेंगे तो देखिए ये कुछ इस प्रकार का होगा, ये घटेगा तो ये होगा माइनस एक का स्क्वायर और ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस, तो चार दो हो जाएगा छः और ये एक गुने एक करेंगे तो एक आए, ये भी हल करके आपका आएगा रूट अंडर सैंतीस, ठीक है। चलिए यानी कि ए बी का मान भी आया रूट अंडर सैंतीस और बी सी का भी मान आया रूट अंडर सैंतीस ना। तीसरे स्टेप पे देखिए यहाँ पर सी ए है, यानी कि फिर से सी और ए का मान, कहने का मतलब ये है कि ये जो दिया हुआ आपका सामने सी और ये ए है ना, इन दोनों को मान को हमको यहाँ पे बैठाना है। पहले हम एक्स एक्स का मान दोनों में से लेंगे, फिर वाई वाई का मान लेंगे और फिर दोनों को आपस में जोड़ देंगे, ठीक है। चलिए देखिए तो यहाँ पर आपके सामने मान निर्धारित किया गया है। तो अब क्या है कि सात में से पाँच गया तो कितना हुआ, दो, दो का होल स्क्वायर प्लस में फिर ये दोनों को हम हल किए तो यहाँ माइनस दो और ये माइनस माइनस प्लस हुआ तो यहाँ देखिए प्लस लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये दोनों तो कट के शून्य हो जाएगा, तो यहाँ पर शून्य का स्क्वायर, तो शून्य का स्क्वायर तो कुछ हुआ नहीं, बचा शेष चार, तो यहाँ पर देखिए चार है।
और एक भुजा अलग होनी चाहिए।
तो अब इस प्रकार से आपको यहाँ पर देखना होगा, ये देखिए कहीं ना कहीं हमारा जो ए बी का जो मान आ रहा था, जैसा कि देख पा रहे होंगे, ये ए बी का जो मान आ रहा है ये रूट अंडर सैंतीस आ रहा है, और उसके बाद ये जो बी सी का जो मान आ रहा है ये रूट अंडर सैंतीस आ रहा है, और ये जो सी ए है, सी ए का मान कितना आ रहा है, देखिए इसका वर्गमूल निकल करके दो हो गया, तो सी ए का मान आ रहा है दो। तो जैसा कि हम देखें कि दो का मान रूट अंडर सैंतीस आ रहा है, एक थोड़ा विषम है, तो यानी कहने का मतलब है कि समद्विबाहु त्रिभुज भी उसे ही तो कहते हैं कि दो भुजा कम से कम समान होनी चाहिए। तो यहाँ पर तो ये चीज़ें बिल्कुल सेटिस्फाइड हो गया। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अतः उपरोक्त दूरियों में से स्पष्ट है कि दिए गए बिंदु समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं, ठीक है, प्रूव्ड हो गया यहाँ पे। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। चलिए देखिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि y का मान निकालें जिसके लिए बिंदु, ये देखिए P बिंदु का नाम दिया हुआ है, उसका मान लिखा हुआ है बिंदु का निर्देशांक बिंदु दो कोमा माइनस तीन और Q बिंदु है उसका मान है दस कोमा वाई के बीच दूरी दस मात्रक है, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे फाइंड करेंगे, आइए देखिए यहाँ दिए गए बिंदु क्रमशः P का मान जो यहाँ पर है वो उसी को लिखा गया है दो कोमा माइनस तीन तथा Q का जो है यहाँ पर मान दिया हुआ दस कोमा वाई है। अब हम क्या करेंगे, सूत्र के माध्यम से इसको हल करेंगे। देखिए पी क्यू, P और Q है ना, तो पहले यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि x1 है ना, जैसा कि आपको पता है हम पहले भी बता चुके हैं, पहले x1 का मान है, फिर y1 का मान है, फिर यहाँ पे देखिए x2 का मान है, फिर y2 का मान है, ठीक है ना। तो यहाँ पे पहले x1 का मान यहाँ पे ले लिए, इसके बाद फिर यहाँ का भी x का मान लिए हैं, देखिए यहाँ पे, है ना। फिर उसके बाद y का मान देखिए यहाँ से लिया गया है, है ना। उसके बाद फिर यहाँ पे y का मान लिया गया, y का यहाँ y ही मान है, y ही फाइंड करने के लिए भी बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये अब इसको हम जैसे हल करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से आगे बढ़ते चला जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ये जो क्यू पी क्यू का मान था ये ऑलरेडी यहाँ पर आपको दूरी दिया हुआ था, तो 10 दिया हुआ था, तो हम यहाँ पे 10 बैठा दिए हैं, ठीक है ना। वाई को मान, y का मान बोल रहा है आपको निकालने के लिए, तो y का मान जब हम धीरे धीरे हल करते हुए आगे जब बढ़ेंगे तो हल करते करते आपको जो है सो मान आने वाला है y का। ये देखिए ये कुछ इस प्रकार से आएगा। इसके बाद फिर आपको द्विघातीय समीकरण में लेकर के चले जाएगा। तो फिर आगे जब आप हल करोगे इसको तो कुछ इस प्रकार का मान आएगा। और यहाँ पे जो है सो फिर y का मान जब आएगा तो देखिए y का मान एक आया तीन और एक आया नौ, तो यहाँ पे y का मान निकल गया। अब चलते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, यदि बिंदु तीन कोमा के तथा के कोमा पाँच से बिंदु जीरो कोमा दो की दूरियां समान तो के का मान निकालें। तो ठीक उसी प्रकार से है जैसे पहले हम लोग पढ़ रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये दिया हुआ है आपका बिंदु, है ना। इसके बाद फिर चलते हैं आप प्रश्नानुसार, है ना, जैसा प्रश्न कह रहा है उसके अनुसार से हम चलेंगे। तो यहाँ पर देखिए पी ए बराबर पी बी, ये देखिए यहाँ पे पी है ना, और ये बी का मान है और ये ए का, ठीक है। यहाँ पर तीन बिंदु दिया हुआ था। तो अब यहाँ पर हम चलेंगे कि पी ए बराबर पी बी, या हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि पी ए स्क्वायर बराबर पी बी स्क्वायर। जब ये दोनों को हम बराबर रखेंगे तो इन दोनों का स्क्वायर भी कर सकते हैं। तो चलिए अब अब यहाँ पर चीज़ें ये आती है कि ये पी का मान और ए का मान, पहले यहाँ पर पी ए स्क्वायर है ना, तो पी और ए का मान यहाँ पर निर्धारित कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद फिर जो सो आपका पी और बी का, यानी कि पी और बी का मान जो सो यहाँ पर हम बैठा करके है, ठीक है। तो पहले हम x का मान लेंगे, उसके बाद फिर y y का मान लेंगे। चलिए दोनों का अंतर करना होगा और स्क्वायर करना होगा, इन बातों के ऊपर आप ध्यान रखेंगे। फिर जब इसको आप हल करते चले जाओगे तो हल करते करते जो है ये कुछ देखिए इस प्रकार से हल होते चले जा रहा है, ठीक? आप इसको ध्यानपूर्वक से देखिएगा। चलिए ये देखिए हल करके कुछ इस प्रकार से जब आप हल करोगे तो लास्ट में आपका k का मान आएगा एक, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिख दोगे कि अतः k बराबर कितना एक। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है। चलिए ये देखिए कि k का मान ज्ञात करें यदि तीनों बिंदु आठ कॉमा एक कॉमा के कॉमा माइनस चार तथा दो कॉमा माइनस पाँच संरेखी है, ठीक है। इस प्रकार का भी प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, तो ध्यानपूर्वक से देखते चलिए। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि यहाँ बिंदु ए, तो यहाँ बिंदु था, इसका नाम दे दिए ए इतना है ना, बी इतना और सी इतना, ये सभी बिंदु को हम ए बी सी से दर्शा दिए। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि एक ही सन, मतलब संरेखी में है, ठीक है, और के का मान डिफाइन करने के लिए बोल रहा है। चलिए तो देखिए यहाँ पे अब क्या हुआ कि यहाँ सारी चीज़ों को हमने दर्शा दिया, हल कर रहे हैं हम, ठीक है ना। अब देखिए अब त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल एक बटे दो है ना, और बाकी एक्स वन ये सूत्र है आपका, इसी सूत्र पे आपको क्या करना है, मान बैठाना है। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये जो यहाँ पर दिया हुआ है कि एक्स वन वाई वन है ना, वाई थ्री, ये सब मान क्या होता है। तो मैं आपको पहले भी बताते चले आ रहा हूँ, है ना, कि देखिए सबसे पहले जो होता है वो एक्स वन का मान होता है, बाद में वाई वन, और ठीक उसी प्रकार से यहाँ भी एक्स और वाई का मान है, लेकिन ये आपका दूसरा निर्देशांक बिंदु है तो यहाँ पर दे देंगे एक्स टू और ये देंगे वाई टू, ठीक है, यहाँ देंगे एक्स थ्री और फिर देंगे यहाँ पर वाई थ्री, ठीक है, और जिस प्रकार से मान दिया हुआ है यहाँ पर आपका सूत्र लिखा हुआ है और उसके बाद आगे हल करते चले जाएंगे, ठीक है। ये आगे हल होते चला जाएगा, हल हो करके, है ना, कुछ इस प्रकार से, और उसके बाद जो सो लास्ट में आपका बढ़ते चले जाएंगे। उसके बाद जो सो आपका कह रहा है कि यदि तीनों बिंदु संरेखीय है तो क्षेत्रफल क्या होने वाला है, शून्य के बराबर होगा। तो ये जो यहाँ पर जो मान आया है उसको आप क्या करोगे, शून्य के बराबर कर दोगे, तो नौ बराबर हो जाएगा तीन के, क्योंकि यहाँ पर तीन के जो है सो ये माइनस में है, बराबर से उधर जाएगा, है ना, तो क्या हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा। इसके बाद हो जाएगा के बराबर हो जाएगा नाइन बटे तीन, है ना। तो इसको जब आप काटोगे तो तीन तिया नौ, है ना, तीन, यानी के का मान कितना आ गया, तीन आ गया, ठीक। अगला प्रश्न आपके सामने है कि मूल बिंदु से बिंदु चार कॉमा माइनस तीन की दूरी ज्ञात की। तो देखिए अब इसको ज्ञात कर रहे हैं कि यहाँ हम मान लेते हैं ये आपका ओ है केंद्र बिंदु, है ना, जीरो कॉमा जीरो मूल बिंदु है, जहाँ पी और निर्देशांक इतना है जिसको कि हम लोग एक्स और वाई मान लिए हैं, ठीक है ना। इस प्रकार ये दो नंबर में पूछा जा सकता है या तो फिर ऑब्जेक्टिव में भी ये प्रश्न बनता है, ठीक है ना। तो x बराबर चार हो गया, y बराबर तीन हो गया। अब आपके सामने ये देखिए सूत्र है, ठीक है, ओ पी बराबर ये x square plus y square, तो इसी मान को आपको यहाँ पर बैठा करके हल करना है। तो सोलह नौ पच्चीस हो गया, पच्चीस का वर्गमूल हो जाएगा कितना, पाँच, है ना। अतः बिंदु इतना के जो मूल दूरी होगा वो हो जाएगा पाँच इकाई, ठीक है। चलिए अब देखिए आपके सामने एक प्रश्न और है कि बिंदु इतना और इतना के बीच की जो दूरी होगी क्या होगी, तो यहाँ पर आपको लिख देना, यहाँ पी ये बिंदु हो गया, क्यू इतना हो गया, है ना। तो बिंदु पी और क्यू के बीच की जो दूरी होगी, देखिए आपके सामने ये एक सूत्र लिखा हुआ है, सूत्र पे आपको क्या करना है, उपरोक्त दिए हुए मान को बैठाना है और उसके बाद जैसे फिर आपका आ जाएगा कितना, चार रूट अंडर टू। तो हम कह सकते हैं कि अतः बिंदु P और Q के बीच की दूरी कितना होगा, चार रूट अंडर टू का, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है कि बिंदु इतना और इतना को मिलाने वाली रेखा का मध्य बिंदु नियामक क्या है, ठीक है। तो यहाँ बिंदु इतना और इतना दिया है, ये जो बिंदु दिया हुआ था ये सभी बिंदु को हम यहाँ पर लिख दिए, तो यहाँ पर x1 हो जाएगा, इसके बाद ये x2 हो जाएगा, यहाँ y1 ये y2 है ना, वही यहाँ पर लिखा हुआ है। अब क्या करना है, इसका एक सूत्र होता है, ये देखिए मध्य बिंदु का निर्देशांक का ये सूत्र होता है। अब उस सूत्र में क्या करना है, ऊपर दिए हुए मान को पुट करना है। इसके बाद जब आप इसको हल करोगे, हल करने के बाद आपका आएगा दो कोमा माइनस दो, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि अतः बिंदु इतना तथा इतना को मिलाने वाली जो रेखा है, है ना, मध्य बिंदु का नियामक कितना होगा, दो कोमा दो होगा, माइनस दो, ठीक।
तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कर बताएं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।